वेलो स्टोडेंट आज हम लोग क्लास 10 का चैप्टर पिर ओफ लिनेर इक्विशन इन टू वैरियेबल एक्सरसाइज 3.4 कोशी नमबर आज हम लोग 1st का 4 देखेंगे लास्ट कोशीन 1st का 4 ठीक इसमें 4 पाथ थे आज हम लोग इसका 1st का 4 देखेंगे हमलोग को क्या करना था इसमें ग्लार के लिनेर इक्विशन दिया था उसका हमलोग क्या करना था उसको हमलोग elimination method से transfer and substitution method से solve करना था चैप आज हम लोग question no.4 देखेंगे फर्स्ट का 4 तो चैँरिए देखते कрим ए 632 प्लस Warm and an x-y by 3 equal to 3 और सास्थे बिसे सबसे पहले हमनों Elimination Method से solve करेंगे लिए देखते हम लोग इसको कैसे बनाएंगे तो चलिए हम लोग लिख लेते equation को लिख लेते x by 2 plus 2y by 3 equal to minus 1 इसको हम लोग equation one ball मान लेते हैं इसको और x minus y by 3 equal to 3 equation 2 अब चलिए हम लोग क्या करेंगे अब इसको हम लोग क्या करेंगे चलिए equation 1 को देखते है ठीक है from equation 1 ठीक हम लोग करें क्या है fraction में तो सबसे पहले इसको simple form में convert कर लेते हैं ठीक है simple form में बदल लेंगे तब जाके हम लोग इसको solve करेंगे तो असानी होगा ठीक है student fraction में तो हम लोग इसको क्या करेंगे simple form में बदल लेंगे तो हम लोग लिख लेंगे x by 2 plus 2y by 3 equal to minus 1 ठीक है अब चलिए हम लोग क्या करेंगे LCM कितना आजाएगा 6 आजाएगा 2 से divide करेंगे 6 को तो 3 times 3 को x से multiply करेंगे तो 3 x plus 3 को 6 से divide करेंगे कितना टैंस जाएगा 2 times 2 को 2 से multiply करेंगे तो 4y equal to क्या आजाएगा minus 1 3 x plus 4y 6 को equal to कितर पेज़ेंगे तो minus 1 into 6 ठीक है 3 x plus 4y equal to कितना आजाएगा minus 6 equation number sorry equation number 3 मान लेते हैं हम लोग नहीं है पर 1 2 मान लेता अब इसको एक काम करते है आता हम लोग इसको क्या करते हैं इसको हम लोग a और इसको equation number 1 ठीक है a b और इसको a minus b और इसको हम लोग कर ले equation number 1 आप हम लोग चलिए किसको देखेंगे from equation B from equation B ठीक है चलिए अब B से देखें क्या है X minus Y by 3 equal to 3 अब हम लोग क्या करेंगे fraction में तो सबसे पहले क्या करेंगे इसको simple form बदल लेंगे LC हम ले लेंगे कितना आएगा 3 X minus Y equal to 3 3 X minus Y equal to क्या आउज आएगा 3 into 3 ठीक है 3 धर चला गिया 3 X minus Y equal to 9 हम लोग के equation number 2 चलिए अब दोने equation को मैं एक साथ लिग देता हूँ आपके लिए चलिए मैं आपके लिए next पर मिली तो यहाँ पर स्विस्टिक होगी यहाँ पर क्या होगा 3 X ही होगा Y नहीं होगा यहाँ पर X होगा ठीक है चलिए यहाँ पर लिग देता हूँ आपके लिए हम लोग वज़ाएगा 3 X plus 4 Y 3 X plus 4 Y equal to minus 6 यह हम लोग का first equation है और second equation हम लोग का क्या है 3 X minus Y equal to 9 यह हम लोग का second equation है तो हम लोग इसको क्या करते हैं student हम लोग मतलब दोनों variable में से हैं X और दोनों की दोनों में से किसी एक variable को क्या करता है हम लोग eliminate कर देते हैं ठीक है तो हम लोग कैसे करते हैं चलिए देखते हैं हम लोग को जैसे कोई भी हम लोग क्या है जैसे हम लोग Y को eliminate कर रहे हैं तो हम लोग क्या करें जो equation equation 1 का y का कॉफिसेंट उसको multiply कर देंगे equation 2 से और equation second का y का जो कॉफिसेंट उसको multiply कर देंगे हम लोग equation 1 से ठीक है तो कॉफिसेंट को multiply करते है ठीक है तो चलिए हम लोग यहाँ पर लिख देंगे multiplying by 4 in equation 2 ठीक है y को कॉफिसेंट क्या था 4 इसको multiply कर देंगे equation 2 से in equation 1 से ठीक है 4 को multiply करे equation 2 से और 1 को multiply करे equation 1 से ठीक है तो चलिए हम लोग को क्या हाँ जाएगा 3x plus 4y equal to 6 equation 1 है multiply करे कितना से 1 से 9 9 है equation 2 हम लोग का इसको multiply करे हम लोग 4 से चलिए multiply करेंगे तो क्या आएगा हम लोग को चलिए देखते है आप लिए देखते है वी गेट तो चलिए क्या आएगा हम लोग को 3 1 को 3x multiply करेंगे 3x plus 1 को 4y से multiply करेंगे 4y equal to 1 को minus 6 से multiply करेंगे minus 6 4 को 3x से multiply करें कितना हो जाएगा 12x 4 को minus 4 को y से multiply करेंगा तो 4y equal to कितना हो जाएगा 9 को 4 से multiply 36 ठीक है अब हम लोग क्या करेंगे यह पर लिख देते हैं इसको equation number 3 माल लेता है और इसको equation number 4 यह पर लिख देंगा adding adding equation 3 and 4 ठीक है 3 and 4 चलिए add करते थे 3x plus 4y equal to minus 6 12x minus 4y equal to 36 मैंने आप लोग को बाता था जब भी हम लोग adding करते हो थे हाँ पर sign change नहीं होता जब subtract करते हैं तो sign change होता है अब देखिए कितना हो जाएगा plus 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 15x हो जाएगा देखिए plus 4y या minus 4y क्या हो जाएगा यहाँ पर देखिए minus plus minus करेंगे 36 में 6 minus करेंगे कितना हो जाएगा 30 x का value कितना हो जाएगा 30 by 15 cancel हो जाएगा 15 वन्दे 15 15 to the 30 x बराबर कितना आगे 2 अब हम लोग क्या करेंगे x का value को equation 2 में put कर देंगे हाप लिख देते है putting the value of x in equation second second क्या 3 x minus y equal to 9 ठीक है चलिए इसमें put कर देंगे x का value 3 into x का value 2 minus y equal to 9 कितना हो 6 y equal to 9 minus y equal to कर जाएगा 9 यह दर जाएगा minus 6 यह कितना हो जाएगा minus y बराबर कितना हो 3 और y बराबर minus 3 आजएगा x बराबर 2 आगया y बराबर minus 3 यह हम लोग लिख देंगे hence hence x बराबर कितना आगया 2 and y बराबर कितना आगया minus 3 चलिए अब हम लोग substitution method से solve करेंगे तो चलिए मैंने आपके लिख दिया अब हम लोग किसी method से solve करें substitution method से ठीक equation 1 और 2 मैंने लिख दिया अभी मैंने इसको सीधे fraction के form में लिखा इसको जो solve के था उसको लिख दिया तो बहुत ज्यादा बहुत लंबा वीडियो बन जाता है ठीक है तो चलिए इसको अब हम लोग solve करेंगे from equation 1 ठीक है 3 multiply में था equal to के दर आएगा तो divide में ठीक है x का value को put कर देंगे हम लोग equation number किसमे second में putting the value of x in equation किसमे second में चलिए put कर देते है 3x minus y equal to 9 ठीक है अब चलिए हम लोग क्या करेंगे put कर देंगे 3x के place में कितना हो जाएगा minus 6 minus 4y equal to sorry upon 3 minus 6 minus 4y divided by 3 minus y equal to 9 cancel हो जाएगा 3 बंज़ 3 बंज़ 3 यह कितना हो जाएगा minus 6 minus 4y minus y equal to 9 minus 6 देखिए minus 4y minus y है जब minus minus जाएगा तो minus लिक के add कर देते है कितना हो जाएगा 5y equal to 9 ठीक है minus minus प्लस होता है ठीक है याद रखेगा minus minus प्लस होता है minus कुमा minus क्या होता है plus जब भी minus minus रहता है minus लिक के add कर दीजे आप देखे minus 5y minus 6 को equal to उदर बेजेंगे तो plus 6 हो जाएगा minus 5y क्या हो जाएगा minus 5y यह हो जाएगा add कर देंगे तो 15 आप क्या करेंगे y का value निकालेंगे तो y बराबर क्या होगा 15 by minus 5 cancel हो जाएगा 5 1 जा 5 5 3 जा 15 और y का value कितना आ जाएगा minus 3 आ जाएगा ठीक है y का value कितना होगे minus 3 पूट कर देंगे equation number 1 में put in the value of y in equation in equation first हम लोगों first question क्या है 3x plus 4y equal to minus 6 3x plus 4 y का value minus 3 equal to minus 6 ही के चलिए यहाँ पर क्या होगे 3x कितना होगे plus minus minus 12 equal to minus 6 3x क्या होगे equal to minus 6 minus 12 equal to जाएगे plus 12 3x बराबर कितना होगे 6 minus plus minus 12 में 6 minus करेंगे 6 12 को पहले plus sign इसलिए plus जो पढ़ा रहता है उसी का sign लगता है तो इसको मेहली देता हूँ 3x equal to 6 x बराबर कितना होगे 6 by 3 cancel होगा 3 बराबर कितना होगे 2 and y बराबर कितना है minus 3 तो हम लोग का क्या हगा देखिए दोनों का answer आ गया elimination method से भी इतना ही answer आए और substitution method से भी इतना ही answer आए ठीक है social video पसंद आए तो like कीजिए share कीजिए comment कीजिए और इस channel को subscribe कीजिए thank you झाल उर आए